Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are well and hope you all are learning well. पिछली वीडियोस में हमने डिस्कस कर लिया था फंडामेंटल राइट्स के बारे में या हमारे मौलिक अधिकार के बारे में। एक छोटा सा टॉपिक रह गया है उसी से रिलेटेड जिससे क्वेश्चन सब एग्जाम में आने लगे हैं। प्रीवियस पेपर्स अगर देखे जाए तो उनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए इस टॉपिक को भी डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, जो कि है रीट का टॉपिक। हमने पढ़ा था कि आर्टिकल 32 या अनुच्छेद 32 के तहत संवैधानिक उपचारों के अधिकार के तहत हमारे अधिकारों का हनन होने पर या किसी भी नागरिक के अधिकारों का हनन होने पर नागरिक सुप्रीम कोर्ट की या हाई कोर्ट की शरण ले सकता है और उस पर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट रीट जारी करते हैं, कुछ आदेश जारी करते हैं। अब ये रीट क्या है और ये रीट कितने प्रकार के हैं, ये पढ़ना और समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनसे क्वेश्चन अब एग्ज़ाम में कंसिस्टेंट पूछे जाने लगे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता जा रहा है, तो इसको ध्यान से पढ़िए। बहुत छोटा सा टॉपिक है, आराम से याद हो जाएगा, डोंट वरी, ओके। तो चलिए सबसे पहले तो ये समझते हैं कि रीट क्या है। तो बहुत ही आसान लैंग्वेज में आपको मैं समझाऊंगी, बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट लैंग्वेज इसमें यूज़ नहीं करूँगी। हमारे संविधान ने हमें मौलिक अधिकार दिए हैं जो कि हर हाल में बने रहें, इसलिए उसकी रक्षा करने की जिम्मेदारी संविधान ने किसको दे दी? सुप्रीम कोर्ट को दे दी। सुप्रीम कोर्ट से कहा कि आप नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा कीजिए ताकि उनका कोई हनन ना कर सके, उनसे कोई उनके मौलिक अधिकार छीन ना सके। और इसीलिए हमारे संविधान ने न्यायालय को कुछ विशेष अधिकार या कुछ शक्तियाँ ऐसी दे दी, कुछ पावर्स ऐसी दे दी जिनका यूज़ करके वो हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं अगर समझाऊं तो अगर भारत में किसी भी नागरिक को ऐसा लगता है कि कोई व्यक्ति या कोई अधिकारी उसके मौलिक अधिकारों को छीन रहा है या उसका हनन कर रहा है, तो वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जाके अपील कर सकता है और उसकी अपील की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट रीट जारी करके या आदेश जारी करके करते हैं। ओके, रीट जारी करके या तो किसी ऐसे कार्य पर रोक लगा देते हैं जो कि नागरिकों के मौलिक अधिकार में बाधा बन रहा है, या किसी अधिकारी को आदेश दे सकते हैं कि अगर वो कोई कार्य नहीं कर रहा है तो वो कार्य करे, या किसी कार्य पे वो स्टे ऑर्डर्स लगा सकते हैं, या अपने जो अधीनस्थ न्यायालय हैं, जो उनसे नीचे के न्यायालय हैं, उन्होंने कोई गलत फैसला कर दिया है जो लोगों के मौलिक अधिकार के ख़िलाफ़ जा रहा है तो उस फैसले को रद्द कर सकते हैं। तो इस प्रकार की याचिकाएं जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जारी करते हैं उसको हम रीट कहते हैं। ओके, I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा।
अब बात करते हैं कि रीट कितने प्रकार की होती है। तो रीट जो होती है वो कुल पांच प्रकार की होती है। इनके प्रकारों से क्वेश्चंस आते हैं, तो आप ये बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा। ओके, सबसे पहली की अगर हम बात करें तो सबसे पहली है बंदी प्रत्यक्षीकरण, हैबियस कॉर्पस। कई बार ऐसा होता है कि किसी भी नागरिक को सिर्फ शक की वजह से या किसी की झूठी शिकायत की वजह से ही गिरफ्तार कर लिया जाता है और उठा के सीधा जेल में डाल दिया जाता है। तो इससे क्या होता है, उसके मौलिक अधिकार का हनन होता है कि बेवजह उसको उठा के जेल में डाल दिया गया और उसको दोषी ठहरा दिया गया। तो इस ऐसे केसेस में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट एक रीट जारी करते हैं जिसे हम कहते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण में सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ये बात क्लियर कर देते हैं कि अगर आप किसी भी नागरिक को गिरफ्तार करते हैं तो सबसे पहले 24 घंटे के अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश कीजिए। अगर वो दोषी है तो ही जेल जाएगा, नहीं तो जेल नहीं जाएगा। ओके, तो ये है बंदी प्रत्यक्षीकरण। दूसरा है परमादेश, जिसे हम मैंडेमस भी कहते हैं। ये एक तरीके का आदेश है। इसका मतलब ही ये होता है कि हमारा आदेश है। जब कोई अधिकारी अपने कर्तव्य का ठीक तरीके से पालन नहीं करता है और उससे नागरिकों के मौलिक अधिकार पर बात बनाती है तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट परमादेश जारी करते हैं। परमादेश क्या है कि वो किसी अधिकारी को या किसी लोक निगम को या किसी न्यायिक अधिकारी को अपने कर्तव्य या अपने काम करने के लिए आदेश देते हैं कि आप अपना कर्तव्य का पालन ठीक तरीके से कीजिए। ओके, तो ये हो गया परमादेश। नेक्स्ट है उत्प्रेषण। उत्प्रेषण या सर्शराई। कई बार ऐसा होता है कि कुछ अधीनस्थ न्यायालय ऐसे होते हैं, छोटे न्यायालय ऐसे होते हैं जो अपने अधिकार क्षेत्र के बाहर फैसले कर देते हैं। जो उनके फैसले होते हैं वो पक्षपातपूर्ण होते हैं, एक तरफा होते हैं, वो सिर्फ एक साइड की बात सुन के निर्णय कर देते हैं, जिससे नागरिकों के मौलिक अधिकारों का क्या होता है, हनन होता है। तो इस तरीके के केसेस में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट एक रीट जारी करता है जिसे कहते हैं उत्प्रेषण। उत्प्रेषण से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट क्या करते हैं, इस तरीके के फैसले को रद्द कर देते हैं, खारिज कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, ताकि नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा हो सके। ओके, नेक्स्ट है निषेधाज्ञा या प्रोहिबिशन। इसमें क्या होता है, स्टे ऑर्डर्स लगते हैं। इसमें कोई भी ऐसा काम चालू कर दिया गया है जो कि गैर कानूनी है या किसी नागरिक के मौलिक अधिकार को छीन रहा है तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट उस पर क्या लगा देते हैं, स्टे ऑर्डर्स लगा देते हैं और उसको रोक देते हैं। और लास्ट है अधिकार प्रच्छा, क्यो वारंटो। इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो इसका मतलब देखते हैं। इसका मतलब क्या है, अधिकार का मतलब तो हम जानते हैं, प्रच्छा का मतलब होता है पूछना, यानी कि ये रीट जारी करके सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट किसी व्यक्ति से उसके अधिकारों के बारे में जानकारी लेते हैं।
ये वाला रीट जो है सार्वजनिक पद या सिविल सर्विसेज के लिए जारी होता है। आपने कितने ही केसेस ऐसे देखे होंगे अपनी लाइफ में कि लोग फेक डॉक्यूमेंट्स लगा के या फेक मार्कशीट्स लगा के किसी ऐसे पद पे काम कर रहे होते हैं जिसके वो अधिकारी ही नहीं है, जिसके वो लायक ही नहीं है। तो ऐसे लोगों की जांच के लिए या ऐसे लोगों को पद से हटाने के लिए सुप्रीम कोर्ट अधिकार प्रच्छा नाम की रिट जारी करता है ताकि लोगों के, दूसरे लोगों के अधिकारों का हनन ना हो सके। वो जो आदमी कार्यरत है उस पोजीशन पे, उससे उसके अधिकार की जानकारी प्राप्त करता है, उसका डॉक्यूमेंटेशन होता है, अगर आसान भाषा में मैं कहूँ तो। ओके, तो ये है अधिकार प्रच्छा। तो ये कुल पांच प्रकार की रीट है जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जारी करते हैं और मौलिक अधिकारों की रक्षा करते हैं। एक क्वेश्चन और आता है कि हाई कोर्ट किस अनुच्छेद के तहत रीट जारी करता है और सुप्रीम कोर्ट किस अनुच्छेद के तहत रीट जारी करता है। वैसे तो पिछली वीडियो में ये हमने डिस्कस कर लिया था, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ। सुप्रीम कोर्ट रीट जारी करता है अनुच्छेद बत्तीस या आर्टिकल थर्टी टू के तहत, जबकि हाई कोर्ट रीट जारी करता है अनुच्छेद दो सौ छब्बीस या टू टू सिक्स के तहत। ठीक है, तो ये था आज का टॉपिक। बहुत ही छोटा टॉपिक है, एज वेल एज इम्पॉर्टेंट भी बहुत हो चुका है, तो इसको प्लीज़ एक बार ज़रूर पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आ रहे हैं अब एग्जाम में, ये पढ़ना ज़रूरी है। ठीक है, सो आई होप कि आपको समझ आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। If you liked my video please like, share and subscribe. Thank you.